Hello and welcome to JK Civil Services. Dear aspirants, combination का फर्स्ट लेक्चर मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर में डिस्कस किया था। आज हम उसी लेक्चर उसी लेक्चर पे वो इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करने जा रहे हैं जो प्रीवियस ईयर्स के कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछे गए थे। सो my dear students, आप पूरा ध्यान रखिएगा। यहाँ पे यहाँ पे जो फर्स्ट क्वेश्चन दिया गया है वो है कॉम्बिनेशन के रिलेटेड, जो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप देखिएगा यहाँ पे, in how many ways five marbles can be chosen out of hundred identical marbles. तो डियर स्टूडेंट्स, आपको करना क्या है, आपको क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना है। तो क्वेश्चन में कुछ भी नहीं दिया गया है, बस आपको क्या आंसर तो इसमें कुछ भी नहीं आएगा, बस आपको देखना है कि करना क्या है। यहाँ पे आपको कोई फार्मूला यूज़ नहीं करनी है, आपको कोई ट्रिक यहाँ पे यूज़ नहीं करना है, बस आपको यहाँ पे क्या करना है, माइंड का यूज़ करना है। तो कैसे करेंगे देखिए यहाँ पे आप, यहाँ पे आपको दिया इस क्वेश्चन में वर्ड जो, जो यहाँ पे है आइडेंटिकल, जो ये आइडेंटिकल वर्ड दिया है तो इसी से सारा इस क्वेश्चन का मीनिंग निकल रहा है। तो क्या है question, in how many ways, आप कितने तरीकों से फाइव मार्बल्स को चूज करोगे, कितने, कितनों में से, हंड्रेड मार्बल्स में से। लेकिन यहाँ पे कुछ दिया गया है, कुछ आइडेंटिकल मार्बल्स दिया गया है। सो जो ये वर्ड आइडेंटिकल यहाँ पे है तो इसी में सारा माने इस क्वेश्चन का है। तो यहाँ पे ऑप्शंस भी दिए गए हैं। First option is hundred factorial, factorial, second is ninety nine factorial, third is zero, D part is one और E part is hundred C five. तो अगर आप फार्मूला से देखोगे, अगर आप ऐसे देखोगे कि फार्मूला यहाँ पे अप्लाई करोगे तो आपके माइंड में क्या आ जाएगा, हंड्रेड सी फाइव। तो आपके माइंड में यही आ जाएगा, हंड्रेड मार्बल्स हैं, हंड्रेड मार्बल्स में से पाँच को चूज करना है तो कितने वेज होंगे, हंड्रेड सी फाइव। लेकिन my dear students, ये क्वेश्चन, ये आंसर ठीक नहीं है। तो यहाँ पे करना क्या है, यहाँ पे जो वर्ड आइडेंटिकल है, जो ये वर्ड आइडेंटिकल है, आइडेंटिकल मीन्स सेम एवरीवेयर। तो जब ये इस कंडीशन, जो ये हंड्रेड मार्बल्स हैं वो क्या है, वो आइडेंटिकल मार्बल्स, मार्बल्स हैं। सो डियर स्टूडेंट्स, हमें सिलेक्ट कुछ भी नहीं करना है क्योंकि सारे मार्बल्स सेम ही हैं, तो हम क्या सिलेक्ट करेंगे वहाँ पे। So we can't select anything there, we, we can't, we, uh, we doesn't need here anything to select. So यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे जो आंसर आ जाएगा वो वन आ जाएगा। कैसे, सिंस मार्बल्स आर आइडेंटिकल, क्योंकि मार्बल्स सारे आइडेंटिकल हैं, सेम हैं। जब सारे मार्बल्स सेम होते हैं फॉर एग्जाम्पल आपके अभी बुक्स हैं, बुक्स आपके पास चार बुक्स हैं, तो वो सेम बुक्स हैं, तो आप उनमें से क्या चूज़ करोगे? आपको क्वेश्चन में दिया गया होगा कि आप दो बुक्स को चूज़ करो, लेकिन वो बुक्स सारे आइडेंटिकल हैं, सेम हैं, तो उनमें से आप चूज़ क्या करोगे? वो तो एक ही बुक है ना। सो वही कंडीशन यहाँ पे है, यहाँ पे सारे मार्बल्स वो आइडेंटिकल हैं, वो सेम है। सो जो आन, सो जो आंसर आएगा वो क्या, वो एक ही मार्बल वहाँ पे है, वो तो सेम है, तो एक ही तरीका है वहाँ पे उस मार्बल को चूज़ करने के लिए। सो आंसर क्या आ जाएगा, वन। तो डियर स्टूडेंट्स, क्वेश्चन इतना खौफनाक लग रहा था लेकिन कुछ भी नहीं था। जैसे बोल रहे हैं ना, खोदा खोदा पहाड़ निकला चूहा, वही कंडीशन यहाँ पे भी है। अब यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन है जो भी आया था किसमें, प्रीवियस ईयर के कॉम्पिटिटिव एग्जाम में। तो क्वेश्चन क्या है यहाँ पे, आप ध्यान से देखिएगा। How many triangles are formed by joining the vertices of a hexagon. तो आप सबको पता होगा कि हेक्सागन क्या होता है। हेक्सागन मीन्स जिसके छह साइड्स होते हैं। जैसे हमारे पास है pentagon, pentagon means five side वाला, वैसे ही हेक्सागन है, तो वो क्या होता है, जिसके छह साइड्स होते हैं। तो यहाँ पे आपको क्या देखना है, how many triangles, कितने ट्रायंगल्स यहाँ पे बनेंगे अगर आप हेक्सागन के वर्टिसीज को ज्वाइन करोगे। तो यहाँ पे आप एक हेक्सागन बनाएंगे। हेक्सागन कैसे होता है, ऐसे उसके छह साइड्स होते हैं, ठीक। तो ऐसे बनाएंगे, तो ये हेक्सागन आपके पास है। तो कितने साइड्स हैं, one two three four five six. तो सिक्स साइड्स हैं तो सिक्स वर्टिसीज भी होंगे। मैंने आपको कल ही के लेक्चर में बताया था कि जितने साइड्स होते हैं उतने ही वर्टिसीज भी होते हैं। तो यहाँ पे छह साइड्स हैं, आप देखो अब वर्टिसीज बराबर हैं, ये एक वर्टिसीज यहाँ पे है, ये दूसरा, third, fourth, fifth and sixth. तो है ना सेम, जितने साइड्स होते हैं इतने वर्टिसीज भी होते हैं। तो अब यहाँ पे हेक्सागन के वर्टिसीज आपको ज्वाइन करने हैं, उनको क्या बनाना है, ट्रायंगल बनाना है। तो आप सबको पता है ट्रायंगल के कितने साइड्स होते हैं, तीन साइड्स होते हैं। कल ही एक क्वेश्चन किया था इसके रिगार्डिंग। तो जब तीन साइड्स हैं ट्रायंगल के तो तीन वर्टिसीज भी होंगे। तो आपको ये हेक्सागन लेना है, उसमें कितने ट्रायंगल्स आप बना सकते हो, कितने ट्रायंगल्स पॉसिबल हैं इन वर्टिसीज को ज्वाइन करके। फॉर एग्जाम्पल अगर हम लेंगे यहाँ पे ये करेंगे ज्वाइन इसके साथ, तो ये एक ट्रायंगल बनाना, ऐसे ये एक ट्रायंगल बना। ऐसे ही आप कितने ट्रायंगल्स बना सकते हो इस हेक्सागन के वर्टिसीज को ज्वाइन करके। तो कितने बना सकते हैं आप देखिएगा यहाँ पे हेक्सागन के क्या है, सिक्स वर्टिसीज हैं और ट्रायंगल के क्या है, थ्री वर्टिसीज हैं। तो total number of triangles formed क्या है, जो जब सिक्स वर्टिसीज हैं तो हमें कितने वर्टिसीज को सिलेक्ट करना है? तीन वर्टिसीज को। क्यों? ट्रायंगल बनाने के लिए हमें तीन वर्टिसीज की ज़रूरत है। तो जब आपने थ्री वर्टिसीज को सिलेक्ट किया किनमें से? सिक्स वर्टिसीज में से, तो उसकी फार्मूला क्या है? याद है मैंने बताया था, वो है सिक्स सी थ्री। तो वही यहाँ पे आंसर है। यहाँ पे जो सिक्स सी थ्री, यहाँ पे ऑप्शन सी दिया गया है, तो ये करेक्ट आंसर है। अगर आपको इस सिक्स सी थ्री को सॉल्व करना है तो उसका वैल्यू निकालना है, तो कैसे निकालोगे सिक्स सी थ्री? तो मैंने आपको कल ट्रिक बताई, आपको फार्मूला से नहीं करना है, आपको ट्रिक देखनी है। यहाँ पे कैसे करेंगे, जो ये नीच यहाँ पे लोअर नंबर होता है उतना ही आपको रिड्यूस करना है किस नंबर को, जो अपर वाला नंबर होता है। तो कितने रिड्यूस करने हैं, यहाँ पे तीन हैं, थ्री हैं, तो आपको तीन नंबर्स रिड्यूस करने हैं इस सिक्स को। तो कैसे करेंगे, six cross five cross four, तो ये है ना तीन हो गए ना रिड्यूस, वन टू थ्री। तो तीन बार हमने रिड्यूस किया किसको, इस नंबर को, क्योंकि यहाँ पे जो नीचे दिया गया था वो था थ्री। तो डिवाइड बाय में क्या लिखेंगे, इस थ्री को आपको रिड्यूस करना है कहाँ तक, वन तक। तो जो डिनोमिनेटर होता है उसको रिड्यूस करना होता है वन तक, तो वो किया मैंने। अब यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे two one are two, two two are four, तो यहाँ पे टू आया, three one are three, three two are six. तो जो डिनोमिनेटर है यहाँ पे वो फिनिश हुआ, वो तो ख़त्म हुआ, यहाँ पे कुछ भी नहीं बचा। तो अब जो यहाँ पे न्यूमरेटर है वो क्या है, two cross five cross two. तो आपके लिए सिंप्लीफिकेशन भी आसान हुई यहाँ पे, जब आपने क्या किया यूज़, ट्रिक यूज़ किया। तो जो आप ये सॉल्व करो two cross five cross two, that is five two are ten, ten two are twenty. आपको कितने यहाँ पे ट्रायंगल्स पॉसिबल हैं, ट्वेंटी ट्रायंगल्स। तो यहाँ पे आपको ऐसे आंसर दिया गया, ऑप्शन ऐसी दी गई है सिक्स सी थ्री। अगर आपको ट्वेंटी दिया गया होगा ऑन इस ऑप्शन में तो आपको उसी को टिक करना है। अगर यहाँ पे सिक्स सी थ्री नहीं दिया गया होगा तो अगर ट्वेंटी दिया गया होगा it means उसने ये सॉल्व किया है, सॉल्व करके आपका ट्वेंटी मिलेगा, तो वही करेक्ट ऑप्शन है। अब यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, how many diagonals can be formed by joining the vertices of a hexagon. अब यहाँ पे फिर से हेक्सागन की बात हो रही है, लेकिन क्वेश्चन थोड़ा सा डिफरेंट है। क्या डिफरेंट है, यहाँ पे डायगोनल्स की बात हो रही है। ये भी प्रीवियस ईयर के एग्जाम्स में आया है क्वेश्चन। तो क्या है यहाँ पे क्वेश्चन, आपको हेक्सागन सेम लेना है, वही हेक्सागन लेना है जिसके छह साइड्स होते हैं और छह वर्टिसीज होते हैं। तो उसमें आपको देखना है आप कितने डायगोनल्स बना सकते हो इन्हीं हेक्सागन के वर्टिसीज को ज्वाइन करके।
तो आप देखो डायगोनल आपको पता है क्या किसको बोलते हैं। अगर आप इसको ज्वाइन करोगे, ये डायगोनल है, ये डायगोनल है, तो आपने ये एक डायगोनल जब बनाया उसके लिए आपने कितने वर्टिसीज को मिलाया, तो ये एक वर्टिसीज, ये दूसरा, तो दो वर्टिसीज की ज़रूरत है डायगोनल को बनाने के लिए। और हेक्सागन में कितने वर्टिसीज होते हैं, वो तो सिक्स होते हैं। अब आपको यहाँ पे डायगोनल बनाना है तो दो, दो वर्टिसीज की ज़रूरत है, तो दो सिलेक्ट करने हैं किन में से, छः वर्टिसीज में। आप फॉर्मूला यूज़ करो तो वो क्या बनेगा, सिक्स सी टू, वही यहाँ पे आंसर है। तो मैंने क्या लिखा, डायगोनल हैज टू वर्टिसीज। हमें डायगोनल बनाने के लिए कितने वर्टिसीज की ज़रूरत है, दो वर्टिसीज की ज़रूरत है। सो टोटल डायगोनल्स हमें देखना है कितने बनेंगे, वो है सिक्स सी टू। क्यों सिक्स है यहाँ पे इस हेक्सागन के टोटल वर्टिसीज, और उनमें से हमें दो वर्टिसीज को क्या करना है, सिलेक्ट करना है, किसके लिए, इस डायगोनल को बनाने के लिए। तो इसको सॉल्व करो, सिक्स सी टू, तो ये यहाँ पे जो लोअर पार्ट यहाँ पे है वो है टू, ऊपर क्या है सिक्स, तो सिक्स को रिड्यूस करो कितने टाइम्स, टू टाइम्स, वही मैंने यहाँ पे किया, सिक्स क्रॉस फाइव, तो दो बार रिड्यूस किया ना, सिक्स ये वन टाइम एंड फाइव ये टू टाइम, तो नीचे क्या है टू, उसको भी कहाँ तक ले जाओ, वन तक, टू क्रॉस वन, ठीक। अब यहाँ पे जो न्यूमरेटर में है जो वो है सिक्स क्रॉस फाइव, डिनोमिनेटर में है टू क्रॉस वन, तो कैंसिलेशन पॉसिबल है, तो two one are two, two three are six. जब भी आपको वन पोजीशन पे होगा जीरो टू फोर सिक्स एट, जब भी आपको ये वन पोजीशन पे होगा ऊपर न्यूमरेटर में भी और डिनोमिनेटर में भी, तो कैंसिलेशन पॉसिबल होती है टू से। ओके डियर स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे ऊपर है न्यूमरेटर में सिक्स और डिनोमिनेटर में टू है, तो क्या है, कैंसिलेशन पॉसिबल है किससे, टू से। तो two one are two, two three are six, तो जो डिनोमिनेटर है वो ख़त्म हुआ, फिनिश हुआ। अब हमारे लिए आसाइश हुई, हमारे लिए क्वेश्चन सिंप्लीफाई करने के लिए बहुत इजी हुआ। वो क्या बना, three cross five, three cross five is three five of fifteen, तो वही यहाँ पे आंसर है। तो कुछ डिफ़िकल्ट नहीं है, बस आपको ट्रिक यूज़ करनी है जो मैंने आपको कल बताई। ये ट्रिक जो आज भी समझाया आपको, फार्मूला नहीं, आपको जो फार्मूला है यहाँ उसकी कॉम्बिनेशन की, उसको आपसे उस फार्मूला से आपको काम नहीं चलाना है। तो आप जाएंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दो बार आया है एग्जाम में, देखिएगा। In a plane there are sixteen non collinear points, find the number of straight lines formed. तो क्वेश्चन बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। यहाँ पे एक प्लेन है तो उसमें एक प्लेन किसको बोलते हैं? जिसमें एक्स एक्सीज हो और वाई एक्सीज हो या जेड एक्सीज हो, तो प्लेन, ठीक। ये अगर X axis, Y axis, Z axis होगा तो थ्री डी प्लेन, अगर X axis, Y axis two D, two D plane. तो यहाँ पे प्लेन दिया गया है, ये नहीं पता है टू डी है या थ्री डी है, बस प्लेन की बात हो रही है, ठीक। There are sixteen non collinear points. अब आपको ये यहाँ पे कंफ्यूजन होगा कि नॉन कोलिनियर होता क्या है। तो डियर स्टूडेंट्स आप डरिए मत, यहाँ पे ये जो वर्ड आपको दिख रहा है नॉन कोलिनियर, आप मत डरो, ये कुछ भी नहीं है, आसान है, समझाएँगे। यहाँ पे देखिएगा क्या है। नॉन कोलिनियर पॉइंट्स होते हैं वो पॉइंट्स, फॉर एग्जांपल हमने यहाँ पे पॉइंट लिया, पॉइंट्स की बात हो रही है ना, हाँ, तो पॉइंट्स लो, लिया यहाँ पे पॉइंट्स, यहाँ पे पॉइंट्स लिया। तो अगर आप उनको ज्वाइन करोगे, तो अगर आप इनको ज्वाइन, इन दो पॉइंट्स को ज्वाइन करोगे तो दो पॉइंट्स को ज्वाइन करने के लिए आपको एक स्ट्रेट लाइन मिलती है। फॉर एग्जांपल आपने इन दो पॉइंट्स को ज्वाइन किया तो स्ट्रेट लाइन मिलेगी, आपने इन दो पॉइंट्स को ज्वाइन किया तो फिर से आपको स्ट्रेट लाइन मिलेंगी। तो जो भी दो पॉइंट्स आपको सिलेक्ट करोगे वहाँ पे आपको क्या मिलेगा, आपको वहाँ पे स्ट्रेट लाइन मिलेगी। अब यहाँ पे नॉन कोलिनियर की बात हो रही है। नॉन कोलिनियर पॉइंट्स होते हैं वो पॉइंट्स जिनको हम जिनको हम ज्वाइन करते हैं लेकिन वहाँ पे हमें क्या स्ट्रेट लाइन नहीं मिलती हैं। देखो अगर आप यहाँ पे पॉइंट्स लेते हो, यहाँ पे प्लेन में बहुत सारे पॉइंट्स हैं, ये प्लेन है, तो इनको ज्वाइन करो, इसको इसके साथ, इसको इसके साथ, तो आपको कुछ यहाँ पे डिफरेंट, अ, यहाँ पे शेप मिल ली। तो आपको क्या स्ट्रेट लाइन्स कब मिली, जब आपने सिर्फ दो पॉइंट्स को ज्वाइन किया आपस में। तो नॉन कोलिनियर का मतलब क्या है, अब अगर हम दो पॉइंट्स को, अगर हम प्लेन में कोई भी पॉइंट लो तो वहाँ पे आपको, वहाँ पे अगर आपको ज्वाइन करोगे आपको वो मतलब वहाँ पे इस प्लेन में आपको वो स्ट्रेट लाइन सारे पॉइंट्स को मिला के नहीं मिलेंगी। यहाँ पे मिला आपको दो पॉइंट्स को मिला के आपको एक स्ट्रेट लाइन मिली, लेकिन अगर आपने तीन पॉइंट्स को मिलाया तो आपको वो स्ट्रेट लाइन मिली नहीं, यहाँ पे नहीं मिली आपको, उसको बोलते हैं नॉन कोलिनियर पॉइंट्स। अब यहाँ पे कितने नॉन कोलिनियर पॉइंट्स हैं, सिक्सटीन नॉन कोलिनियर पॉइंट्स हैं। तो सिक्सटीन पॉइंट्स लो ऐसे ऐसे, तो यहाँ पे प्लेन में है ये सिक्सटीन नॉन कोलिनियर पॉइंट्स, ठीक। तो आपके अगर आप तीन चार पॉइंट्स को मिला मिलाओगे तो आपको स्ट्रेट लाइन नहीं मिलेगी क्योंकि ये प्लेन में है, आपको ऐसे ऐसे मिलेगा। तो आप क्वेश्चन क्या है, find the number of straight lines formed. आप कितने नंबर ऑफ स्ट्रेट लाइन्स वहाँ पे बना सकते हो, कितने तरीके हैं आपके पास कि आप इन सिक्सटीन नॉन कोलिनियर पॉइंट्स को मिला के आपके क्या, आपके पास क्या बनेगा, स्ट्रेट लाइन्स। तो कितने पॉसिबल हैं यहाँ पे, ऑप्शन है six factorial, six factorial minus one, fifteen C two and sixteen C two.
देखिएगा आप यहाँ पे एक ट्रिक याद रखिएगा, एक नोट आप याद रखिएगा, एज ए नोट उसको आप प्लीज़ देखिएगा, क्योंकि अगर यहाँ पे इस यहाँ पे इस एक एग्ज़ाम में प्रीवियस एक एग्ज़ाम में ये क्वेश्चन आया, लेकिन क्या पता है आपको इस टाइप के क्वेश्चन भी आ जाएंगे। सो आप यहाँ पे ये नोट जो है ये आप प्लीज़ लर्न कीजिएगा। तो नोट क्या है, लर्न नहीं करना है आपको, बस ये दिमाग में बिठाना है। देखो क्या है, if there are n non collinear points in a plane, अगर आपके पास कितने पॉइंट्स होंगे non collinear, n non collinear points, n का वैल्यू कुछ भी होगा, ठीक, किसमें, प्लेन में, तब क्या होता है, number of straight lines formed, उसकी फार्मूला क्या है, एन सी टू। बस ये आपको याद रखना है, कितने स्ट्रेट लाइंस उस टाइम पॉसिबल हैं, कितने स्ट्रेट लाइंस बनेंगे उस टाइम, तो उसकी फार्मूला है एन सी टू। जो एन का वैल्यू होगा वो आपको यहाँ पे पुट करना है, तो आपका आंसर निकलेगा। ऐसे ही आपको नंबर ऑफ ट्रायंगल्स फॉर्म्ड, कितने ट्रायंगल्स बनेंगे वहाँ पे, जब क्या होगा n non collinear points plane में होंगे, तो उस टाइम नंबर ऑफ ट्रायंगल्स कितने बनेंगे, एन सी थ्री। सिंपल, क्योंकि ट्रायंगल के कितने साइड्स होते हैं, कितने वर्टिसीज होते हैं, तीन वर्टिसीज। स्ट्रेट लाइन बनाने के लिए हमें कितने पॉइंट्स की ज़रूरत है, टू पॉइंट्स, इसलिए यहाँ पे एन सी टू है। यहाँ पे ट्रायंगल बनाने के लिए हमें तीन पॉइंट्स की ज़रूरत है, इसलिए यहाँ पे एन सी थ्री है। अब यहाँ पे तीसरा क्या है, नंबर ऑफ क्वाड्रिलेटरल्स फॉर्म्ड, कितने क्वाड्रिलेटरल्स फॉर्म हो जाएंगे जब एन कोलिनियर पॉइंट्स होंगे एक प्लेन में, तो वो क्या है, एन सी फोर, क्योंकि जो क्वाड्रिलेटरल होता है उसके कितने साइड्स होते हैं, फोर साइड्स याद हैं, तो ये क्वाड्रिलेटरल हैं उसके फोर साइड्स होते हैं और फोर वर्टिसीज होते हैं। चार पॉइंट इसको मिलाने के लिए जो फार्मूला है वो क्या है, एन सी फोर। आप क्वेश्चन पे जाएगा, यहाँ पे क्वेश्चन क्या है, find the number of straight lines formed. तो जब आपने नोट देखा, जब आपने ये ट्रिक देखी, तो आपके पास आपके दिमाग में आया होगा N C two, N is here sixteen, C two आपको क्या है, वो है स्ट्रेट लाइन्स को मिलाने के लिए, स्ट्रेट लाइन्स को बनाने के लिए दो पॉइंट्स की ज़रूरत है। तो आंसर क्या है यहाँ पे, डी है। तो यही मैंने यहाँ पे लिखा, number of straight lines formed is equal to N C two, because ऊपर हमने ये पढ़ा, because यहाँ पे जो एन है वो यहाँ पे सिक्सटीन है, तो क्या आ जाएगा आंसर सिक्सटीन सी टू। रीज़न समझ आया क्यों एन सी टू है, because straight line बनाने के लिए आपको दो पॉइंट्स की ज़रूरत होती है, इसलिए एन सी टू। ठीक, क्वेश्चन नंबर फाइव देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। How many triangles can be formed by joining the vertices of a of an octagon? Octagon तो नाम से पता चलता है उसके कितने साइड्स होते हैं, आठ साइड्स होते हैं डियर स्टूडेंट्स। देखो अगर आपके पास होगा pentagon means five sides, hexagon six sides, heptagon seven sides, octagon eight sides, तो ये ये चार आते हैं एग्जाम में। और आता है ट्रायंगल थ्री साइड्स और स्ट्रेट लाइन दो साइड्स, ये याद रखा। अब यहाँ पे ये बात आ रही है, ऑक्टागन की बात आ रही है, ठीक। तो आपको बताना है ऑक्टागन में आपको जो वर्टिसीज हैं उनको मिला के आपको कितने ट्रायंगल्स, कितने ट्रायंगल्स आप बना सकते हैं, ठीक। क्या लेकिन ऑक्टागन यहाँ पे है। तो देखिएगा यहाँ पे ऑप्शन है eight factorial minus three, B option है एट फैक्टोरियल, सी ऑप्शन है eight C three, D option है नन ऑफ these. Okay, तो यहाँ पे देखिएगा मैंने क्या लिया, सिंस ऑक्टागन हैज एट साइड्स, अभी बताया ऑक्टागन के कितने साइड्स होते हैं, एट साइड्स होते हैं। अभी मैंने ऊपर ही बताया जितने साइड्स होते हैं इतने ही वर्टिसीज भी होते हैं। तो जब आठ साइड्स यहाँ पे हैं तो वर्टिसीज भी आठ होंगे ना। हाँ डियर स्टूडेंट्स, तो आठ वर्टिसीज हैं। अब इन्हीं वर्टिसीज को आपको ज्वाइन करना है और ट्रायंगल बनाना है। आपको पता है ट्रायंगल बनाने के लिए आपको कितने वर्टिसीज की ज़रूरत है, कितने साइड्स हैं ट्रायंगल में, तीन साइड्स, तो कितने वर्टिसीज हैं, थ्री वर्टिसीज। तो इन्हीं तीन वर्टिसीज को उस ऑक्टागन में ज्वाइन करना है तो आपके पास क्या आ जाएगा, ट्रायंगल, ठीक। तो वही मैंने यहाँ पे लिखा, octagon has eight sides and eight, eight vertices, so total triangles formed क्या है, एट सी थ्री। तो ये ऑप्शन ठीक है। कैसे एट सी थ्री, क्योंकि ट्रायंगल को, ट्रायंगल को बनाने के लिए हमें तीन वर्टिसीज की ज़रूरत है। सो इन्हीं तीन वर्टिसीज को सिलेक्ट करना है, किन में से, आठ वर्टिसीज में से, क्योंकि आठ वर्टिसीज किसके हैं, ऑक्टागन के। So my dear students, I hope यहाँ तक आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। ये जो पांच क्वेश्चन हैं बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, इसी के रिलेटेड एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। सो नेक्स्ट देखिएगा आप, अब मैंने आपको फर्स्ट लेक्चर में पढ़ाया था कि कॉम्बिनेशन का बेसिक कंसेप्ट और कुछ एग्जाम्पल्स। यहाँ पे आप थोड़ा सा और आगे जाएंगे, देखेंगे कि कैसे क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम में। तो यहाँ पे देखिएगा आप, there are five boys and four girls in a class, ठीक। We have to select three students. In how many different ways you can select? First part है two boys and one girl. तो क्वेश्चन यहाँ पे क्या है, पांच बॉयज़ हैं और चार गर्ल्स हैं, किसमें, एक क्लास में, ठीक है। We have to select, आपको सिलेक्ट करना है, सिलेक्ट आया ना, it means आपको कॉम्बिनेशन यूज करना है, ठीक। जब सिलेक्ट वर्ड देखोगे क्वेश्चन में तो सीधे कॉम्बिनेशन का, अ, कंसेप्ट, ठीक। तो वी हैव टू सिलेक्ट, कितने स्टूडेंट्स हमें सिलेक्ट करने हैं, तीन स्टूडेंट्स, लेकिन किन में से, इन्हीं पांच बॉयज़ और इन्हीं चार गर्ल्स में से। आपको क्वेश्चन बता रहा है in how many different ways, आप कितने मुख्तलिफ तरीकों से उनको सिलेक्ट करोगे, लेकिन क्या, two boys and one girl, दो बॉयज़ और एक गर्ल। अगर आपको we can select two boys and one girl, कितने तरीके हैं, ठीक। तो देखिएगा यहाँ पे जो एंड मैंने आपको कल लेक्चर में बताया था, अगर मैंडेटरी होगा क्वेश्चन में, मैंडेटरी और एंड होगा क्वेश्चन में, मैंडेटरी और ये होगा एंड, ठीक, उसका मतलब होता है मल्टीप्लिकेशन, सिंपल। और अगर आपके क्वेश्चन में ईदर होगा या और होगा, O R, it means addition, ठीक। इतना याद रखा, बस ये याद रखना है आपको, ये क्वेश्चन आपसे बनेंगे। देखो क्या है अब, तो यहाँ पे पांच बॉयज हैं, एंड जो आया it means multiplication, और कितने गर्ल्स हैं, चार गर्ल्स हैं। तो आपको क्या करना है, डिफरेंट वेज हैं, हम हमें कितने सिलेक्ट करने हैं, थ्री स्टूडेंट्स हमें सिलेक्ट करने हैं, लेकिन आपको दो बॉयज़ यहाँ पे और वन गर्ल लेना है, ठीक। तो जो यहाँ पे बॉयज़ हैं, जो बॉयज़ आपको सिलेक्ट करने हैं वो आप क्या गर्ल्स में से करोगे? नहीं डियर स्टूडेंट्स, वो आपको बॉयज़ में से ही सिलेक्ट करना है। अगर आपको गर्ल्स सिलेक्ट करनी है वो आपको गर्ल्स में से ही सिलेक्ट करना है। तो ये पॉइंट याद रखना यहाँ पे, अगर बॉयज़ सिलेक्ट करना है तो बॉयज़ से में, में ही, अगर गर्ल्स तो गर्ल्स में ही, ठीक। ये पॉइंट याद रखा। आप देखिएगा, तो आपको, आपको दो बॉयज़ सिलेक्ट करने हैं, तो दो बॉयज़ सिलेक्ट करने के लिए किन, कितने बॉयज़ में से, तो यहाँ पे पांच बॉयज़ हैं, तो वो क्या आ जाएगा, फाइव सी टू, ठीक। क्यों, फाइव हैं टोटल बॉयज़, उनमें से आपको दो सिलेक्ट करना है। यहाँ पे क्वेश्चन में दिया गया है टू बॉयज़ आपको सिलेक्ट करना है, टोटल में आपको थ्री सिलेक्ट करना है, यहाँ पे है टोटल थ्री सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पे दो बॉयज़ और एक गर्ल को पहले सिलेक्ट करना है। ये जो बॉयज़ हैं उसको आप बॉयज़ में से सिलेक्ट करोगे। यहाँ पे टोटल बॉयज़ फाइव हैं, इसलिए मैंने लिखा five C two and and लिखा। फिर यहाँ पे दो हो गए, हमें टोटल में तीन को ज्वाइन करना है, तो एक गर्ल लेनी है। अब यहाँ पे वन गर्ल है, तो वन गर्ल को आप में किन, किन में से सिलेक्ट करोगे, इन्हीं गर्ल्स में से। वो कितने हैं, वो हैं फोर गर्ल्स, तो क्या बनेगा फोर सी वन। क्यों, एक गर्ल को आपको सिलेक्ट करना है टोटल गर्ल्स में से। टोटल गर्ल्स क्या है, वो है फोर डियर स्टूडेंट्स, तो वही मैंने यहाँ पे लिखा। अब यहाँ पे एंड आया, एंड का क्या मतलब होता है, मल्टीप्लिकेशन, अभी बताया, तो इसको मल्टीप्लिकेशन किया। अब यहाँ पे ये मैंने आपको कल आपको सिखाया कि four C one N C one याद है, उसका वैल्यू क्या होता है, वो एन ही आता है, ठीक। अगर नीचे वाला, नीचे वाला का वैल्यू कम होगा, जो ऊपर वाला है ऊपर वाला ही आ जाएगा, ठीक। तो यहाँ पे क्या वैल्यू आया, एन आया, ठीक। यहाँ पे फोर सी वन है, जो नीचे है वो वन है, तो नीचे वन है, ऊपर ज़्यादा है, तो ऊपर वाला ही आएगा, वही उसको डोमिनेट करेगा। तो यहाँ पे क्या मिला, फोर। अब यहाँ पे फाइव सी टू है, उसको कैसे सॉल्व करोगे, अभी बताया, जो नीचे होता है उसको इतना ही रिड्यूस करना है ऊपर वाले नंबर को।
ऊपर वाला नंबर है फाइव, उसको रिड्यूस करना है two times, five cross four divide by नीचे क्या है टू, उसको वन तक ले जाओ, टू क्रॉस वन, ठीक। और है and, and means multiplication, four C one का वैल्यू क्या होता है फोर। तो अब यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, यहाँ पे मल्टीप्लाई है बोथ साइड्स, यहाँ पे भी यहाँ पे भी। मैंने अभी बताया अगर two zero two four six eight होगा न्यूमरेटर में वनस पोजीशन पे या डिनोमिनेटर में तो टू से कैंसिलेशन पॉसिबल है। तो यहाँ पे किससे कैंसिलेशन पॉसिबल है, टू से, two one are two, two two are four, ठीक। डिनोमिनेटर फिनिश या तो अब क्या बचा, five cross four cross two, five four are twenty, वही लिखा cross two, twenty two are forty, वही है आंसर हमारा। तो दो बॉयज़ अगर हम सिलेक्ट करेंगे और वन गर्ल सिलेक्ट करेंगे तो कितने तरीके हैं उनको सिलेक्ट करने के लिए, फोर्टी वेज हैं। सो डियर स्टूडेंट्स, यहाँ तक कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, नो। आप सेकंड पार्ट उसका देखेंगे, नो वन is girl. तो कोई जो यहाँ पे कितने, यहाँ पे कितने बॉयज़ हैं ये देखिएगा, फाइव बॉयज़ हैं और हैं फोर गर्ल्स, तो फाइव बॉयज़ हैं फोर गर्ल्स हैं। आपको इस टाइम कितने स्टूडेंट्स को सिलेक्ट करना है, थ्री स्टूडेंट्स को सिलेक्ट करना है। लेकिन यहाँ पे कंडीशन क्या है, नो वन is girl, जिनको आप सिलेक्ट करोगे उनमें से कोई गर्ल नहीं होनी चाहिए, ठीक। तो ये गर्ल्स का जो ये कंसेप्ट है वो ख़त्म हुआ यहाँ पे ही। तो it means all are boys, सारे क्या होंगे, जिनको सिलेक्ट करना है वो सारे बॉयज़ होंगे, ठीक। तो डिफरेंट तरीके क्या हैं, बॉयज़ कितने हैं डियर स्टूडेंट्स, वो हैं फाइव बॉयज़। सिलेक्ट कितने करने हैं, वो हैं थ्री, तो फाइव सी थ्री आ जाएगा ना। कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे गर्ल्स का रोल है ही नहीं, क्योंकि गर्ल्स यहाँ पे सिलेक्ट करना ही नहीं है, हमें बस बॉयज़ को सिलेक्ट करना है। बॉयज़ टोटल फाइव हैं, सिलेक्ट कितने को करना है, तीन को, तो वो आ जाएगा फाइव सी थ्री। वही मैंने यहाँ पे लिखा फाइव सी थ्री। तो फाइव सी थ्री को सॉल्व करो, नीचे क्या नंबर है, थ्री, तो तीन बार रिड्यूस करना। देखो यहाँ पे दूसरी, दूसरा जो कल मैंने प्रॉपर्टी पढ़ाई वही यहाँ पे यूज होगा। फाइव सी थ्री यहाँ पे है, क्या है, मैं इस फाइव सी थ्री को लिख सकती हूँ five C five minus three. कल की प्रॉपर्टी याद है, N C R is equal to N C N minus R, तो यहाँ पे मैंने वही यूज़ किया। तो five C three equal to five C five minus three is two, तो ये हमेशा बराबर होगा। इसका मतलब भी मैंने कल समझाया, क्या मतलब है इसका, अगर आपको तीन चीज़ों को सिलेक्ट करना है पांच चीज़ों में से, वो बराबर होते हैं जिनको आप सिलेक्ट नहीं करते हैं उन टोटल चीज़ों में से। तो आपने यहाँ पे टू, टू को, दो लोगों को सिलेक्ट नहीं किया तो वो बराबर होगा जिनको आप, आपने सिलेक्ट किया है, ठीक। तो वही कंसेप्ट मैंने यहाँ पे लिखा। क्यों यहाँ पे जो फाइव नीचे थ्री है उसको तीन बार रिड्यूस करना है, तो मैंने उसको वो फार्मूला इसलिए यूज़ की है बिकॉज ऑफ सिंप्लीफिकेशन, मेरी सिंप्लीफिकेशन ईजी बनेगी। तो वो आ जाएगा फाइव सी टू। अब मुझे दो ही बार रिड्यूस करना है तो फाइव क्रॉस फोर दो ही बार रिड्यूस करना है। नीचे क्या है टू, उसको वन तक ले जाए, टू क्रॉस वन। अब यहाँ पे कैंसलेशन करो, two one are two, two two are four, तो आंसर क्या आया five cross two, five two are ten, वही यहाँ पे आंसर है। तो कितने तरीके हैं आपको कि आपको यहाँ पे सिलेक्ट करने हैं थ्री बॉयज़, लेकिन उनमें से कोई गर्ल नहीं है, उसमें से कितने तरीके हैं, टेन वेज हैं डियर स्टूडेंट्स। तो यहाँ तक कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। अब आप आज क्या पढ़ा आपने, आपने पांच एमसीक्यू क्वेश्चन किए जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, उन्हीं में से आपको क्वेश्चन आ जाएगा, आई एश्योर टू यू। और आपने पढ़ा ये केस सेकंड कि कैसे हम एंड यूज़ करते हैं, एंड जब होगा क्वेश्चन में उसको हम क्या डिनोशन लेते हैं, वो है मल्टीप्लिकेशन, तो वो हमने पढ़ा आज। सो माय डियर स्टूडेंट्स, ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आपको अच्छे से आज आएंगे, ठीक। अगर आपको इसी के रिलेटेड आप कोई भी क्वेश्चन होगा, आई होप कि आपको वो, आपको, आपसे वो बने, बनेंगे इंशाल्लाह। हाँ, so dear students, next lecture का वेट कीजिएगा। नेक्स्ट लेक्चर में आपको ज़बरदस्त ट्रिक लाने वाली हूँ जिससे आपके परम्यूटेशन के क्वेश्चंस और कॉम्बिनेशन के क्वेश्चंस को देख के ही विद इन फ्यू सेकंड्स में आपको वो सॉल्व करोगे, देख के ही विद इन फ्यू सेकंड्स, क्योंकि उसमें मैं वो ज़बरदस्त ट्रिक लाऊंगी। लेकिन उसमें क्या है, उसमें वो डिस्टिंक्ट और नॉन डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट्स पे वो ट्रिक फॉलो होती हैं। So my dear students, wait for the next lecture. अल्लाह हाफिज़।